नमस्कार, मैं प्रिया। आज उन्नीस अप्रैल खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में लागू हुआ Night curfew. Bihar में कोविड 19 के मिले 8000 से ज्यादा मामले। अब कोरोना मरीजों की भर्ती होगी लक्षणों के आधार पर। Bihar ने इस मामले में अमेरिका को भी छोड़ा पीछे। जेईई नीट परीक्षा हुई स्थगित। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में लगा Night curfew. Bihar में कोविड 19 के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच Bihar सरकार ने Night curfew लगाने का ऐलान कर दिया है, जिसके तहत रात 9 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक अनावश्यक लोग अब बाहर नहीं निकल सकेंगे। हालांकि इस दौरान यात्रा कर सकेंगे, आवश्यक सेवाओं पर कोई रोक नहीं रहेगी। इसके साथ ही सरकार ने यात्रा और शादी समारोह पर यह लागू नहीं किया है। पहले की तरह हर जिले ब्लॉक स्तर पर कंटेनमेंट जोन बनाए जाएंगे। इससे लोगों को हर तरह की सुविधा दी जाएगी। स्कूल, कॉलेज और अन्य शैक्षणिक संस्थान को पंद्रह मई तक बंद कर दिए गए हैं। सभी दुकानों और मंडियों को शाम छह बजे तक ही खोलने का आदेश जारी किया गया है। Cinema hall, mall, club, gym, swimming pool को बंद कर दिया गया है। सरकारी और निजी कार्यालय शाम पांच बजे तक के लिए ही खुले रहेंगे। सभी तरह के सार्वजनिक आयोजन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। रेस्टोरेंट, भोजनालय, ढाबे में बैठकर खाना प्रतिबंधित रहेगा। होम डिलीवरी नौ बजे तक करवा सकते हैं। सभी धार्मिक संस्थानों को पंद्रह मई तक बंद रखने का आदेश जारी किया गया है। हालांकि इस दौरान परीक्षाओं पर रोक तो रहेगी ही, लेकिन कॉम्पिटेटिव एग्जाम को इससे दूर रखा जाएगा। Bihar में कोविड 19 के मिले 8000 से ज्यादा मामले। Bihar में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 8,690 मामलों की पुष्टि हुई है। इसके बाद एक्टिव मरीजों की संख्या चौवालीस हजार सात सौ पर पहुंच गई है। जिसके बाद प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में उनसठ, अरवल में सतहत्तर, औरंगाबाद में तीन सौ तिरपन, बांका में चालीस, बेगूसराय में दो सौ सैंतीस, भागलपुर में तीन सौ छिहत्तर, भोजपुर में एक सौ तीस, बक्सर में दो सौ चार, दरभंगा में उनसठ, east Champaran में दो सौ छियालीस, Gaya में सात सौ तिरपन, गोपालगंज में बत्तीस, jamui में पचासी, jehanabad में एक सौ संतानवे, कैमूर में निन्यानवे, katihar में एक सौ अड़तालीस, khagaria में एक सौ छह, kishanganj में अट्ठासी, lakhisarai में पचहत्तर, madhepura में तिरासी, madhubani में एक सौ सत्रह, munger में दो सौ तीस, मुजफ्फरपुर में दो सौ पैंतीस, nalanda में एक सौ सड़सठ, nawada में एक सौ बाईस, patna में दो हजार दो सौ नब्बे, पूर्णिया में एक सौ अंठानवे, rohtas में एक सौ चौरासी, saharsa में दो सौ उन्नीस, samastipur में एक सौ अट्ठाईस, इसके साथ ही shiekhpura में इक्यासी, sheohar में सत्रह, sitamarhi में इकसठ, siwan में दो सौ अड़तालीस, supaul में अस्सी, vaishali में एक सौ इकहत्तर और saran में तीन सौ तिरासी मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही West Champaran में दो सौ सैंतीस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही पचहत्तर ऐसे मामले सामने आए हैं जो कि दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन उनका सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किया गया है। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर तीन हजार चार सौ साठ मरीज ठीक हो चुके हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या दो लाख सतहत्तर हजार छह सौ सड़सठ पर पहुंच गई है।
मुजफ्फरपुर के चतुर्भुज स्थान मंदिर में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। Bihar में पर्यटन स्थल की कोई कमी नहीं है। समय समय पर Bihar में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए Bihar सरकार भी काफी काम करती रहती है। Bihar में घूमने फिरने की असीम संभावनाएं हैं। इसी कड़ी में आज हम आपको बताएंगे मुजफ्फरपुर जिले के चतुर्भुज स्थान मंदिर के बारे में। बारहवीं सदी के मध्यकालीन युग में अपने इतिहास के साथ यह मंदिर लगभग 700 साल पुराना एवं इस जिले के सबसे पवित्र मंदिरों में से एक है। यहाँ श्री हरि विष्णु की पूजा होती है एवं मंदिर में एक प्राचीन शिवलिंग के साथ परिसर में सूर्य, महावीर, भैरव और गणेश भगवान की प्रतिमाएं भी स्थापित है। यह मंदिर मुजफ्फरपुर के दर्शनीय स्थलों में काफी प्रसिद्ध है। लक्षण के आधार पर अस्पतालों में भर्ती होंगे कोरोना संक्रमित मरीज। Bihar में कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार अब Bihar में भर्ती करने वाले मरीजों की संख्या सोच समझकर तय की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने राज्य के सभी जिलों के डीएम और सिविल सर्जनों को कोविड प्रबंधन को लेकर दिशा निर्देश जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि Bihar में कोरोना संक्रमित मरीजों को लक्षण के आधार पर भिन्न भिन्न अस्पतालों में भर्ती करवाया जाएगा। खबरों की माने तो गैर लक्षणात्मक और हल्के लक्षण वाले संक्रमितों को होम आइसोलेशन में रखने की सलाह दी गई है। इसके साथ ही अगर होम आइसोलेशन में रहने की जगह नहीं होने पर कोविड केयर सेंटर में भर्ती किया जाएगा, जबकि थोड़े गंभीर लक्षणात्मक मरीज को dedicated Covid health care centre में भर्ती किया जाएगा। Nal Jal Yojana के सोशल ऑडिट से अब ली जाएगी अधिकारियों की क्लास। राज्य सरकार ने हाल ही में हर घर नल का जल को लेकर सोशल ऑडिट की शुरुआत की थी, जिसके तहत अब मुख्यमंत्री Nal Jal Yojana के तहत एक करोड़ चालीस लाख से अधिक घरों में अब तक शुद्ध नल का जल पहुंचाने का काम किया गया है। इतना ही नहीं, अगले पांच साल तक योजना के तहत लोगों को नियमित शुद्ध जल मिले, इसके लिए राज्य सरकार ने सोशल ऑडिट करना शुरू कर दिया है। इससे योजना में हुई गड़बड़ी की पहचान हो रही है। वहीं इस सोशल ऑडिट को अब केंद्र सरकार भी देखना चाहती है। आपको बता दें कि पीएचईडी ने छप्पन हजार से अधिक वार्डों में Nal Jal Yojana के तहत पानी पहुंचाया गया है। इसकी निगरानी रखने के लिए सोशल ऑडिट कराने का निर्णय लिया गया है। गुजरात में सूरत नगर निगम में तेरह सौ छिहत्तर पदों पर निकाली गई रिक्तियां। नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए अहम सूचना। गुजरात में सूरत नगर निगम ने स्टाफ नर्स, वार्ड बॉय समेत विभिन्न पदों के तेरह सौ छिहत्तर रिक्तियों को भरने के लिए योग्य और इच्छुक अभ्यर्थियों से आवेदन आमंत्रित किए हैं। इसके लिए अभ्यर्थियों को बीस अप्रैल दो हजार इक्कीस से पहले आवेदन करना होगा। एसएमएससी की इस भर्ती के तहत senior resident, staff nurse, ward boy, चिकित्सा अधिकारी, रेडियोग्राफी तकनीशियन आदि के पदों को भरा जाना है। योग्य अभ्यर्थी सूरत नगर निगम की website Surat municipal dot G O V dot I N के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। Bihar में मक्के की उपज में अमेरिका को भी छोड़ा पीछे। Bihar में मक्के की उपज में अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है। वैसे तो अमेरिका को मक्के के उपज के मामले में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। खबरों की माने तो कुल उत्पादन के मामले में देश में ही Bihar दूसरे नंबर पर है, पहले नंबर पर तमिलनाडु है। इसका प्रमुख कारण है कि राज्य में केवल रबी मौसम में ही मक्का की फसल अधिक होती है। खरीफ के किसान धान उत्पादन पर ही जोर देते हैं। रिपोर्ट के अनुसार पूर्णिया, katihar, भागलपुर, madhepura, saharsa, khagaria और samastipur जिलों में औसत उत्पादकता पचास रुपए क्विंटल प्रति एकड़ है। ये सभी जिले मक्का उत्पादक के रूप में राष्ट्रीय फलक पर आगे हैं। कृषि वैज्ञानिक की माने तो राज्य में मक्का के क्षेत्र यह क्रांति कृषि रोड मैप के कारण आई है।
बेतिया में जाली नोट के साथ पुलिस ने तस्कर को किया अरेस्ट। बेतिया जिले में हाल ही में जाली नोट के साथ पुलिस ने तस्कर को पकड़ लिया है। इसी कड़ी में पश्चिम चंपारण के एसएसबी के सैंतालीसवीं बटालियन के जवान और सिकटा पुलिस ने गुप्त सूचना पर संयुक्त छापेमारी कर एक तस्कर को गिरफ्तार किया है। खबरों की माने तो गिरफ्तार तस्कर के पास से पैंसठ हजार का जाली भारतीय करेंसी, एक अपाचे बाइक और एक मोबाइल बरामद किया गया है। गिरफ्तार तस्कर से पूछताछ कर उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। छठव्रतियों ने अस्ताचलगामी सूर्य को दिया अर्घ। छठव्रतियों ने बीते दिन अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ दिया। भीषण गर्मी और लू के अलावा कोविड 19 के बीच छठव्रतियों के उत्साह में लोक आस्था के महापर्व के प्रति किसी भी प्रकार की कोई कमी देखने को नहीं मिली। कोविड 19 गाइडलाइन का अनुपालन कर व्रतियों ने घरों में स्नान कर डूबते हुए सूर्य को अर्घ देकर सुख शांति और समृद्धि की कामना की, जिसके बाद आज की सुबह उदयमान भगवान भास्कर को अर्घ देकर पूजा पाठ के बाद चार दिवसीय महापर्व का विधिवत समापन होगा। हालांकि व्रत पर प्रशासन की भी पैनी नजर रही है। कोविड 19 संक्रमण के बचाव को लेकर जारी गाइडलाइन का उल्लंघन न करे, इस पर अधिकारी नजर रखे हुए थे। वहीं आज छठ पर्व का समापन सुबह के सूर्य को अर्घ देकर कर दिया जाएगा। कोविड 19 के बढ़ते मामलों के बीच शादियों में शामिल होने वाले व्यक्तियों की संख्या की गई सीमित। Bihar में कोविड 19 के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे। राज्य सरकार ने इसको ध्यान में रखते हुए ही पाबंदियां लगा दी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस संबंध में प्रेस कॉन्फ्रेंस बीते दिन किया था। उन्होंने कहा कि विवाह में 100 से ज्यादा लोग शामिल नहीं होंगे। पहले यह सीमा 200 लोगों की थी। इसके साथ ही कोविड 19 का संक्रमण तेजी से फैला है। इस बीच लगन का भी समय है, इसके चलते विवाह पर रोक नहीं लगाई गई है। इसके साथ ही पंद्रह मई तक पूरे Bihar में Night curfew रहेगा। इसके चलते विवाह कार्यक्रम की तैयारी कर रहे लोगों को भी प्लानिंग करनी होगी। Night curfew के चलते बारात लगाने और बारातियों के लौटने का प्रबंध रात नौ बजे से पहले करना होगा। कोरोना के संक्रमण के बीच जेईई नीट परीक्षा हुई स्थगित। कोविड 19 संक्रमण की रफ्तार लगातार बढ़ती जा रही है, जिसके तहत ही पहले सीबीएसई और आईसीएसई की तरफ से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा स्थगित कर दी गई, जिसके बाद से हाल ही में नीट परीक्षा को भी स्थगित कर दिया गया है। वहीं अब मिली जानकारी के अनुसार जेईई मेंस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। यह परीक्षा इस साल सत्ताईस, अट्ठाईस और तीस अप्रैल को होनी थी, लेकिन अब इन तारीखों को आगे बढ़ा दिया गया है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने कहा है कि नई तारीखों की घोषणा परीक्षा से कम से कम पंद्रह दिन पहले की जाएगी। इससे पहले अठारह अप्रैल को होने वाली नीट पीजी की कोविड 19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए टाल दिया गया था। Bihar के छह जिलों की सड़कों के जीर्णोद्धार के लिए स्वीकृत हुई राशि। पथ निर्माण विभाग ने छह जिलों में सड़कों के जीर्णोद्धार के लिए राशि को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत पथ निर्माण विभाग ने छह जिलों में सड़कों के जीर्णोद्धार को लेकर एक सौ तेरह दशमलव तीन सात करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। इसके तहत कैमूर, jehanabad, saran, siwan, भोजपुर और madhepura जिले में सड़कों को दुरुस्त किया जाएगा। पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने इस आशय में जानकारी दी है। जिन सड़कों के जीर्णोद्धार को मंजूरी दी गई है, इसके तहत तिरासी किलोमीटर की लंबाई में सड़क को दुरुस्त किया जाएगा। पथ निर्माण मंत्री ने बताया है कि स्वीकृत योजनाओं को तीन सौ चौबीस महीने के भीतर पूरा कर लेना है। समय पर पूरी गुणवत्ता के साथ ही योजनाओं को पूरा किए जाने के संबंध में अधिकारियों को निर्देश दे दिए गए हैं।
आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे विकास झा के। विकास झा एक भारतीय पत्रकार और लेखक है। वो अपने कथा और गैर काल्पनिक कार्यों के लिए जाने जाते हैं, जैसे मैक्लुस्कीगंज भारत के एकमात्र एंग्लो इंडियन विलेज की कहानी, जिसे लंदन के हाउस ऑफ कॉमन्स में कथा यूके सम्मान से सम्मानित किया गया था। उन्होंने ये भी लिखा है कि वर्षवन की रूप कथा अगुम्बे गांव Bihar पर आधारित एक उपन्यास, रणनीति का प्राधिकरण, सट्टा के सूत्रधार, आजादी के दिन भारत, भोग एक उपन्यास और परीक्षा पत्र बंगाली में निबंध उनका आगामी उपन्यास बोधगया पर आधारित है, जिसका नाम गाय सुरसंधन है। Bihar के पांच जिलों में बनेगा IT park. Bihar को डिजिटल बनाने की दिशा में Bihar सरकार लगातार काम कर रही है। यही कारण है कि कई जिलों में IT बनाकर लोगों को रोजगार के क्षेत्र में बढ़ावा देने की कोशिश की जा रही है। इसको लेकर विभाग के मंत्री जीवेश कुमार ने बताया है कि IT park, IT tower बनाकर Bihar को देश में पहचान दिलाना है। राज्य के युवाओं को रोजगार के नए अवसर भी मुहैया करवाने को लेकर पांच जिलों में IT park खोले जाएंगे, जिसके बाद patna, बिहटा, राजगीर, भागलपुर और दरभंगा को इसमें शामिल किया गया है। देश में मनरेगा के क्रियान्वयन के लिए Bihar के विभिन्न जिलों की जारी हुई सूची। मनरेगा की योजना के बेहतर काम करने के लिए हाल ही में Bihar के जिलों की रैंकिंग जारी की गई है, जिसके तहत Bihar में पूर्वी चंपारण को दूसरा तो वहीं कैमूर को पहला स्थान मिला है। इसके साथ ही तीसरे स्थान पर jamui रहा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, तीन महीने पहले रैंकिंग में पूर्वी चंपारण जिले को बेहतर काम करने के लिए दसवां स्थान मिला था। मुजफ्फरपुर में पीएम केयर कोविड 19 अस्पताल के जल्द शुरू होने की कही गई बात। कोविड 19 संक्रमण के बीच Bihar के मुजफ्फरपुर जिले में जल्द ही अस्पताल बनकर तैयार होने वाले हैं। खबरों की माने तो मुजफ्फरपुर में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। इसको देखते हुए ही सांसद अजय निषाद ने पीएम केयर कोविड अस्पताल पताही को फिर से चालू करने की पहल शुरू की है। उन्होंने इस बाबत कहा है कि लोगों को जल्द सुविधाएं मिलने लगेंगी। कोविड नाइन्टीन के माहौल के बीच भारतीय रक्षा अनुसंधान परिषद की तरफ से संचालित पीएम केयर कोविड अस्पताल के संचालन की कवायद चल रही है। उन्होंने बताया कि पिछली बार उनकी पहल पर 500 बेड का चलंत अस्पताल सितंबर 2020 में शुरू हुआ था और फरवरी 2021 तक जारी रहा था, जिसके बाद Bihar में एक बार फिर से बढ़ रहे कोरोना मामले को देखते हुए पीएम केयर कोविड अस्पताल जल्द शुरू करने की बात कही गई है। मंत्री ने दिया अपने आवास को क्वारंटीन सेंटर बनाने का प्रस्ताव। Bihar में कोरोना की रफ्तार बढ़ती जा रही है। संक्रमितों की संख्या इतनी तेजी से बढ़ती जा रही है कि अस्पतालों में अब बेड भी मौजूद नहीं है। इन सबके बीच मुकेश सहनी का कहना है कि राज्य में हालात बेकाबू होने से पहले पूर्ण लॉकडाउन को लागू किया जाना चाहिए था। उन्होंने अपने सरकारी आवास को आइसोलेशन सेंटर बनाने का प्रस्ताव दिया है। सहनी का कहना है कि राज्य सरकार मेरे विभाग के तहत आने वाले ग्यारह सौ सैंतीस पशु चिकित्सक, पचास एम्बुलेंस वैन और Bihar पशु विज्ञान विश्वविद्यालय भवन का उपयोग आइसोलेशन केंद्र बनाने के लिए करे। अभी patna नहीं आएंगे Lalu Prasad Yadav. राजद सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav को भले ही जमानत मिल गई है, लेकिन अभी भी वो patna नहीं आ पाएंगे। लालू परिवार के करीबी सूत्रों की तरफ से मिली जानकारी के मुताबिक कल देर शाम दिल्ली पहुंचने के बाद तेजस्वी यादव ने अपने परिवार के सदस्यों के साथ बातचीत की। इस बातचीत में यह निर्णय लिया गया है कि लालू यादव के स्वास्थ्य को लेकर के फिलहाल दिल्ली एम्स ही सबसे बेस्ट है उनके लिए, जहां उनका उपचार हो सकता है। गौरतलब हो कि लालू कई दिनों से दिल्ली एम्स में ही भर्ती और उनकी तबीयत खराब है।
लॉकडाउन नहीं लगाने के निर्णय से खुश दिखे सुशील मोदी। Bihar में बढ़ते कोविड 19 के मामलों को देखते हुए राज्य सरकार की तरफ से कई तरह के दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। इसी बीच पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए राज्य सरकार ने पंद्रह मई तक सभी शिक्षण संस्थान बंद रखने और Night curfew लागू करने जैसे जो भी कदम उठाए हैं उन सब का पालन करना होगा। सरकार ने पूर्ण लॉकडाउन से परहेज किया ताकि गरीबों की रोजी रोटी पर आफत न आए। उन्होंने कहा कि हम जान और जहान दोनों बचाने की चुनौती पर विजय प्राप्त करेंगे। अब ऑनलाइन ठगी की रकम 10 मिनट में वापस करने की शुरू हुई तैयारी। अक्सर कई लोग आए दिन ऑनलाइन ठगी का शिकार बन जाते हैं। हालांकि इन सब के बीच अब ठगी का शिकार हुए लोगों को बड़ी राहत मिलने वाली है। इसके तहत केंद्रीय गृह मंत्रालय ने एक विशेष साइबर सेल तैयार किया है, जो लगभग 10 मिनट के अंदर आपके खाते में वो रकम वापस कर देगी जो ठगों ने आपसे ली है। जानकारों की माने तो यह सेल देश के किसी भी हिस्से में हुए ऑनलाइन फ्रॉड को रोकने के मकसद से तैयार की गई है। इसके लिए साइबर सेल की विशेष टीम ने टोल फ्री नंबर पर कॉल कर जालसाजी के बारे में जानकारी देनी होगी। इसको लेकर के हेल्पलाइन नंबर एक पाँच पाँच दो छह शून्य जारी कर दिया गया है। इस हेल्पलाइन नंबर के माध्यम से आगे की कार्रवाई के लिए पोर्टल पर भेज दिया जाएगा। फिर संबंधित बैंक को फ्रॉड की जानकारी दी जाएगी। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने लगाई जीत की हैट्रिक। आईपीएल लीग 2021 में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने शानदार प्रदर्शन अब तक दिखाए हैं। वहीं बीते दिन चेन्नई के चेपक स्टेडियम में खेले गए मुकाबले में बेंगलुरु ने कोलकाता को 38 रनों से हरा दिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए बेंगलुरु ने 204 रनों का विशाल स्कोर बनाया। जवाब में कोलकाता की टीम आठ विकेट पर एक सौ छियासठ रन ही बना पाई और लक्ष्य हासिल नहीं कर सकी। आपको बता दें, बेंगलुरु की जीत में एबी डिविलियर्स और ग्लेन मैक्सवेल ने अहम भूमिका निभाई। डिविलियर्स ने महज चौंतीस गेंदों में नाबाद छिहत्तर रन बनाए। वहीं ग्लेन मैक्सवेल ने लगातार दूसरा अर्धशतक लगाते हुए उनचास गेंदों में अठहत्तर रन बनाए। इसके साथ ही गेंदबाजी की बात करें तो काइल जैमिसन ने सबसे ज्यादा तीन विकेट चटकाए हैं। वहीं युजवेंद्र चहल और हर्षल पटेल ने दो दो विकेट लिए। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। चौदह सौ इक्यावन में बहलोल लोदी ने दिल्ली पर आज ही के दिन कब्जा किया था। उन्नीस सौ पचास में श्यामा प्रसाद मुखर्जी केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने वाले पहले मंत्री बने थे। उन्नीस सौ पचहत्तर में भारत अपना पहला उपग्रह आर्यभट्ट लॉन्च कर अंतरिक्ष युग में दाखिल आज के दिन हुआ था। यह भारत का पहला वैज्ञानिक उपग्रह था। अठारह सौ चौसठ में पंजाब के प्रसिद्ध आर्य समाजी नेता, समाज सुधारक और शिक्षाविद महात्मा हंसराज का जन्म आज के दिन हुआ। उन्नीस सौ अड़सठ में बॉलीवुड अभिनेता अरशद वारसी का जन्म आज के दिन हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सैयद हसन इमाम ने आज के दिन उन्नीस सौ तैंतीस में दुनिया को अलविदा कहा था। भारत द्वारा उपग्रह क्षेत्र में प्रवेश दिवस के रूप में आज के दिन मनाया जाता है। आईफोन यूजर के लिए व्हाट्सएप लाया है दो कमाल के फीचर्स। व्हाट्सएप ने आईफोन यूजर के लिए दो बड़े फीचर्स को रोल आउट किया है। व्हाट्सएप ने आईओएस ऐप के लिए नया 2.21.71 वर्जन रोल आउट कर दिया है। कुछ दिनों पहले मैसेजिंग ऐप के बीटा वर्जन में फीचर्स ये दिखाई दिए थे, लेकिन अब व्हाट्सएप ने आधिकारिक तौर पर इन फीचर्स को आईफोन यूजर के लिए जारी कर दिया है। हालांकि एंड्रॉइड यूजर के लिए ये फीचर अभी अपडेटेड नहीं हुए हैं, लेकिन जल्द ही इनके लिए भी ये फीचर्स रोल आउट हो जाएंगे।
अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम पैंतालीस हजार दस रुपये था, वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम छियालीस हजार दस रुपये था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो अड़सठ हजार छह सौ रुपये था। इसके साथ ही अगर हम पेट्रोल के दाम की बात करें तो राजधानी patna में पेट्रोल की कीमत बानवे दशमलव सात तीन रुपये प्रति लीटर थी, वहीं डीजल छियासी दशमलव पाँच छह रुपये प्रति लीटर था। लालू यादव की बेटी ने सुशील मोदी पर कसा तंज। हाल ही में राजद सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav को जमानत मिल गई है, जिसके बाद सुशील मोदी ने निशाना साधा था और कहा था कि लालू प्रसाद को जमानत मिलना उनके परिवार को सुकून देने वाला है, लेकिन उनके अति उत्साही समर्थक यदि जश्न के बहाने सड़कों पर तेल पिलाई लाठी लेकर निकलेंगे, इस पर राजनीति करेंगे तो उन्हें कोरोना प्रोटोकॉल तोड़ने की छूट नहीं दी जा सकती। सुशील मोदी के ताबड़तोड़ ट्वीट के बाद Lalu Prasad Yadav की बेटी रोहिणी आचार्य ने उन्हें ट्विटर पर ही जवाब दिया। रोहिणी ने ट्विटर पर लिखा कि बहुत तकलीफ है ना, कट लो। उन्होंने इस ट्वीट के साथ Lalu Prasad Yadav का एक मीम भी लगाया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रोशनी कुमारी, सिद्धार्थ सिन्हा, अभिषेक सिंह, लीला कुमारी, सौरभ कुमार, विकास कुमार, विश्वास सिंह, चंदन कुमार, मृत्युंजय कुमार, रमिता सिंह, रुद्र कुमार, नेहा सिंह, प्रवीण कुमार, अनु कुमार, सत्यम सिंह, शिवम मिश्रा, शुभम तिवारी, ललन कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में Night curfew लगाने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।